Hello and I welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। लगभग हम कह सकते हैं कि चार से पांच सालों से हम ये सुनते हुए आ रहे हैं कि टेस्ला बहुत ही इंटरेस्टेड है भारत में अपने मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को सेट करने के लिए। लेकिन अगर आप इसी से रिलेटेड न्यूज को और पढ़ेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि अभी भी इस रास्ते में बहुत सारे मुश्किल हैं। इसी बीच इलॉन मस्क भारत आने वाले थे, लेकिन वो किसी कारण से भारत नहीं आते हैं और इसी बीच वो चाइना चले जाते हैं। एक बात का हमें ध्यान रखना चाहिए कि इलॉन मस्क एक बिजनेसमैन है और कोई भी बिजनेसमैन वहीं पे बिजनेस करना चाहेगा जहां पे उसके बिजनेस से रिलेटेड सामान, रिसोर्सेज इजीली अवेलेबल हो। तो हम इस वीडियो में जानेंगे और समझेंगे कि एग्जैक्टली चाइना ऐसा क्या ऑफर करता है जो हम इंडियंस ऑफर नहीं कर पा रहे हैं, और साथ में हमें यह भी समझ में आ जाएगा कि हमें किन किन एरियाज में फोकस करना चाहिए। इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। जैसा कि मैं अपने हर वीडियो में रिक्वेस्ट करता हूं कि जब भी हम किसी चीज को पढ़े या एनालाइज करें तो हमें काफी न्यूट्रल पर्सपेक्टिव रह के उस चीज को देखना चाहिए, समझना चाहिए। भले चाइना और भारत के बीच में रिलेशन अच्छे नहीं है, लेकिन उसके बावजूद हमें कभी भी चाइना को अंडर एस्टिमेट करके नहीं देखना चाहिए। ये the Indian express का आर्टिकल है जहां पे ये कहा जा रहा है कि चाइना इलेक्ट्रिक व्हीकल्स और battery production में भारत से बहुत ज्यादा आगे है। जब मैं ये कह रहा हूं तो इसका कहीं से ये मतलब नहीं है कि हम इंडियंस में क्षमता नहीं है, लेकिन कितनी बार क्या होता है कि हमें बहुत ही इफेक्टिव नियम कानून बनाने पड़ते हैं और स्किल डेवलपमेंट पे फोकस करना पड़ता है। तो इसे एक चीज तो हमें समझ में आ रहा कि हमें बहुत ही कलेक्टिव तरीके से स्किल डेवलपमेंट के ऊपर फोकस करना चाहिए। और जब भी हम किसी भी टाइप का प्रोडक्शन या मैन्युफैक्चरिंग की बात करते हैं तो यहाँ पे सिर्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंट्रल गवर्नमेंट की नहीं बनती है, बल्कि जितने जो स्टेट्स हैं उन सभी का एक इफेक्टिव तरीके से कोलैबोरेशन होना बेहद जरूरी है। जब भी हम बात इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की करते हैं तो एक चीज जो हमारे दिमाग में सबसे पहले आता है वो आता है बैटरी। वैसे तो बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं किसी भी चीज में, लेकिन अगर हम बात करें खास करके इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में, उसके बैटरी जितने इफेक्टिव रहेंगे, जितना ज्यादा किसी भी देश को बैटरी बनाने में एक्सपर्टीज होगा, वो देश कहीं ना कहीं अलग अलग देशों का जो बिजनेसेस है उसको अट्रैक्ट करेगा। तो अगर आप इलॉन मस्क या टेस्ला के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कोई भी देश वहीं पे इन्वेस्टमेंट करना चाहेगा जिस देश के पास बैटरी मैन्युफैक्चरिंग में काफी अच्छी एक्सपर्टीज है और जिस बैटरी का कैपेसिटी भी काफी अच्छा है। ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कि पूरे दुनिया का सेवेंटी से लेके अस्सी परसेंट जो बैटरी मैन्युफैक्चरिंग है वो चाइना करता है, और अगर हम वही भारत की बात करें तो ये पॉइंट टू परसेंट है। आप साफ डिफरेंस देख सकते हैं। अब अगर कोई आपसे ये पूछे कि आपके पास दो ऑप्शन दिया जाता है, चाइना या इंडिया, तो आप कहां इन्वेस्ट करना चाहेंगे, तो डेफिनेटली कोई भी इन्वेस्टमेंट वहीं पे करेगा जहां से उसे अच्छे क्वालिटी का रिसोर्स मिलेगा। वही अगर हम बात करें तो बैटरी मैन्युफैक्चरिंग में एक जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है वो होता है लिथियम आयन। चाइना के पास ये एडवांटेज है कि उसके पास दुनिया का फोर्थ लार्जेस्ट लिथियम आयन का रिजर्व है। वहीं पे दुनिया में सबसे ज्यादा अधिक लिथियम आयन चिली के पास में है। साल दो हज़ार पाँच में चाइना और चिली के बीच में एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट होता है। तो इस चीज को आप समझिए कि चाइनीज गवर्नमेंट लगभग लगभग हम कह सकते हैं कि तीस पैंतीस सालों से इलेक्ट्रिक व्हीकल्स या लिथियम आयन या बैटरी के ऊपर ये काम कर रहे थे और इस अपॉर्चुनिटी को वो पहचान चुके थे। तो ये भी बताता है कि अगर कोई देश किसी भी काम को बीस या पच्चीस साल पहले शुरू करता है तो डेफिनेटली वो मार्केट में और सब कॉम्पिटिटर से बहुत ज्यादा आगे रहेगा। और अगर आप बहुत दिनों तक अगर आप किसी भी काम को करते रहते हैं तो इनिशियल डेज में क्या होता है कि आपसे बहुत सारी गलतियां होती है, लेकिन एक स्टेज के बाद क्या होता है कि आप उस चीज में काफी एक्सपर्ट बन जाते हैं। एग्जैक्टली ऐसा ही हम कुछ समझ सकते हैं चाइना के केस में, जहां पे ये इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में या बैटरी मैन्युफैक्चरिंग में एज एन किंग बन चुके हैं। और ये कहने की जरूरत नहीं है कि अगर चिली और चाइना के बीच में एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट होता है तो इससे किसको फायदा होने वाला है। अगर हम बहुत ही बेसिक तरीके से समझना चाहें तो ना तो सिर्फ चाइना भारत को पीछे किया इलेक्ट्रिक व्हीकल प्रोडक्शन में, वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट यूरोप और यू एस को भी कर दिया है। तो हम कह सकते हैं कि इलेक्ट्रिक व्हीकल में चाइना दुनिया का एक किंग है। और जिनको नहीं पता उनको मैं बता दूं कि टेस्ला सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स ही बनाता है। उसके बाद टेस्ला सिर्फ शंघाई में ही अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को सेट करके नहीं रखा है, बल्कि मोर और लेस वो चालीस परसेंट जो बैटरी है या उससे रिलेटेड इक्विपमेंट्स है या मटेरियल है उसे भी वो चाइना से ही परचेस करता है। तो हमारे पास बहुत सारे एग्जाम्पल्स है जो बताता है कि क्यों टेस्ला के लिए चाइना इंपॉर्टेंट है और क्यों टेस्ला चाइना से बाहर जाने के लिए कम से कम बीस बार सोचेगा। उसके बाद एक चीज जो हम इंडियंस को समझनी चाहिए ना, वो ये है कि आज भी हम देखें कि हम किन किन मुद्दों के ऊपर सरकार को वोट करते हैं। आज भी अगर आप बहुत ही ऑनेस्ट तरीके से इंट्रोस्पेक्ट करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि आज भी भारत में रिलीजन और कास्ट बहुत ही एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। तो जब किसी भी देश के लोग कास्ट और रिलीजन के पीछे इतने दीवाने हुए रहेंगे तो डेफिनेटली वो जिन मुद्दों के ऊपर सवाल पूछना चाहिए उन मुद्दों के ऊपर वो सवाल नहीं पूछेंगे। एज ए रिजल्ट ये होता है कि जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो भी अपने काम को बहुत ही इफेक्टिव तरीके से नहीं करते हैं। अगर बात किया जाए सरकार का तो हम कह सकते हैं कि बस हमारे पास पिछले महीने ही एक कुछ ठीक ठाक सा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेके एक पॉलिसी बना। कहने का मतलब है कि साल दो हज़ार अठारह उन्नीस तक हमारे पास कोई भी ऐसा क्लियर मैप या ब्लूप्रिंट नहीं था इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेके। तो वहीं पे आप दोबारा कंपेयर करें कि कोई देश लगभग तीस साल पहले से किसी एक चीज पे काम कर रहा है और हमारे पास तीस साल के बाद भी एक क्लियर कट पॉलिसी या ब्लूप्रिंट नहीं है, तो आप उस देश से कभी भी कंपीट नहीं कर सकते हैं जो आपसे तीस साल आगे निकल चुका है। लेकिन इसका ये कहीं से मतलब नहीं है कि हमारे पास अपॉर्चुनिटी नहीं है, हमारे पास अभी भी मौका है। उसके पीछे कुछ वजह यह है कि चाइना के बारे में ये कहा जाता है कि उसके इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में कुछ स्पाइंग, कुछ जासूसी करने वाले डिवाइस लगे होते हैं, जिसको लेके यूरोपियन कंट्रीज कुछ ज्यादा ही सस्पिशियस हैं। और उसके बाद ऑलमोस्ट सभी यूरोपियन कंट्रीज ने एक टारगेट फिक्स कर रखा है कि उस साल के बाद वो अपने देश में किसी भी तरीके का डीजल या पेट्रोल गाड़ी को ऑपरेट नहीं करेंगे या एटलीस्ट उसका जो यूज है उसे कम करेंगे। क्योंकि चाइना एक्सपर्ट है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बनाने में, तो अगर चाइना से सामान या कार इंपोर्ट होता है यूरोपियन मार्केट में तो वहां के जो लोकल मैन्युफैक्चरर है वो इनके सामने टिक नहीं पाएंगे। कारण क्या है? तो कारण बहुत ही सिंपल है कि चाइना इस फील्ड में इतना ज्यादा एक्सपर्ट हो गया है कि उसके पास एरर करने का चांसेस ही नहीं बचता है। और वहीं अगर बात किया जाए यूरोपियन कंपनीज का तो ये अभी स्टार्ट करेंगे, तो कहने का मतलब है कि दोनों के प्रोडक्ट में कहीं से कोई कंपेरिजन नहीं है। और वहीं पे बहुत सारे यूरोपियन कंट्रीज ये कलेक्टिव तरीके से प्लान बना रहे हैं जहां पे वो चाइनीज इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर up to fifty five percent tariff increase करने वाले हैं। लेकिन फिर से हमारे ऊपर सवाल है कि क्या हम तैयार हैं भारत में बैटरी को उस हिसाब तक मैन्युफैक्चर करने के लिए जिस हिसाब तक चाइना मैन्युफैक्चर करता है, और क्या हम एक सूटेबल मार्केट बन सकते हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल के मैन्युफैक्चरिंग के लिए। अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि डेफिनेटली चाइना हमसे बहुत ज्यादा आगे है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम यहां तक नहीं पहुंच सकते हैं। अगर बात किया जाए चाइना और भारत के बारे में तो आज भी हमारा ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे जो इमेज है वो काफी अच्छा है, लेकिन अगेन सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट के कहने से कुछ नहीं होता है। इसमें इसमें स्टेट्स और सेंटर दोनों का कोलैबोरेशन होना चाहिए और कहीं ना कहीं स्किल डेवलपमेंट में बढ़ चढ़कर फोकस करना चाहिए। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.